पाच ऐसे important tips जो आपको ध्यान में रखनी है before you go for your first paper सबसे पहले tips, सबसे important tip that is, remember that you are supposed to give a sufficient time for a first paper काफी पार मैंने देखा है कि students जो होते हैं जब उनका पहला paper होता है तो बोलते हैं ठीक यार दो दिन है हो जाएगा, तीन दिन है हो जाएगा but मैं हमेशा कहता हूँ कि जो भी पहला paper है उसको sufficient time दो उसका reason simple है पहला paper जैसे जाएगा उसके basis पे confidence is decide होगा future paper का पहला paper बहुत बढ़िया गया, आगे paper बढ़िया ही जाएंगे, tension पर ही जाएंगे अगर पहला paper अच्छा गया ना, automatically आपका confidence for next paper is gonna be increased so पहले paper के लिए जो study time है उसका duration जाएदा होना चाहिए, जो भी अभी first group दे रहे है तो उनका पढ़ाई मेरे इसाब से अभी उनको start कर देना चाहिए या कल से उनको start कर देना चाहिए, because that is gonna be helping them to give us sufficient time second point, second point, second point, एक ध्यान में उनको रखना है, कि जब भी, जब भी, जब भी वो पढ़ाई कर रहे हैं, उनको ये ध्यान में रखना है, कि पहले paper का जो भी coverage हो रहा है, 100% होना चाहिए, because confidence boost होगना पिल्ट होगा, वो इस business में पिल्ट होगा तीसरी सबसे important चीज़ जो आपको ध्यान में रखना है, और वो ये है, कि at least एक से दो question exam format में आपको लिखके जाना है, काफी पार होता क्या है, कि हम लोग question practice करते हैं, बट उस examination format में नहीं करते हैं, तो जो आपको question practice करना है, exam format में वो अभी करना है, इस duration में करना है, especially for first and second paper, चौती सबसे important चीज़, एक चीज़ जो आपको ध्यान में रखनी है, और वो ये है, आज का time सस्ता है, कल का time में गा है, और एक और चीज़ ध्यान में रखो, कि जो आपका duration है, exam time, 2-5 का, या 2-6 का, अगर elective दे रहे हो तो, तो इस duration में, you cannot afford to use mobile phone, you cannot afford to roam around, you cannot afford to sleep, right, इस पर जो होते हैं, हम examination में silly mistake कर बैठते हैं, paper में हमको आता है, जब हम paper evaluate करते हैं, तो silly mistake होता है, silly mistake क्यों होता है, because नीन पुरी नहीं होती, नीन पुरी क्यों नहीं होती, क्योंकि आपके पड़ा ही पुरी क्यों नहीं होती, क्योंकि आप unnecessary stress लेते रेते हो, पुरा correlation है, ध्य ने लेना है इसके साथ साथ एक और सबसे important चीज जब कि आप इस समय पे नए question pick up कर रहे हो तो आप गल्दी कर रहे हो नए question pick up नहीं करना है जो पड़ा है याद है सिर्फ recall करना है सिर्फ recall करना है राइट तो यह चीज जो है आपको द्यान में रखनी है सबसे पहले मैं सबसे सब summarize कर देता हो सबसे पहले एक चीज देन में रखो give us sufficient time to for your first paper दूसरी चीज कोशिश करो 100% cover जो 30 कोशिश करो एक या दो कोशिशन exam format में लखके जाओ चोहता avoid silly mistakes जिसके लिए आपको proper sleep अपने नीद को देना पड़ेगा उसके साथ साथ उसके साथ साथ आपको सबसे important ची है अगर आपको लगता है कि उसके और टाइम देना है तो एक बार आपका चीज से खताम हो जाएगी ध्यान रखिए जो सपना था जो सोची थे हमने चीजों को उस चीजों को अब खतम करने का समय आ गया है that is why I call this finish what you have started मिलते अंगले वीडियो मिले तब तक के लिए bye bye take care and stay safe और कोई help चीजों तो शुरूर टेलिग्राम ग्रूप में connect हो जाए मुझे टेक कर दीजिए I'll be happy to help you out